स्वागत है फिर से आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ECIL ECIL यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन इंडिया लिमिटेड की तरफ से जो है वैकेंसी निकल के आई है, परमानेंट रिक्वायरमेंट रहने वाली है। इसमें जो है आप फॉर्म का कब से अप्लाई करेंगे और उसके बाद जो है कौन कौन सी ट्रेड के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे, सारी चीज़ें जो है इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे। क्या जो है ITI के साथ अप्रेंटिसशिप भी मैंडेटरी है, यानी कि जो है क्वालिफिकेशन में होनी चाहिए, क्या वो सारी चीज़ें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। जैसे आपको पता है इस चैनल पे जो है ITI related, railway apprenticeship से रिलेटेड हम सारी जानकारी देते हैं, तो एक बार जो है चैनल पे विजिट करिए और उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि जो है आने वाले टाइम में जितनी भी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब होती हैं तो उनके बारे में हम बताते रहते हैं, तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिएगा। आप जो है आपको बता देते हैं ECIL की तरफ से जो रिक्वायरमेंट निकल के आई है उसके बारे में। ये जो है नोटिफिकेशन, इसको जो है हमारे whatsapp group और Telegram से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे क्लिक करिएगा और जो है नॉर्मली इसको आप डाउनलोड कर सकिएगा। जैसे बात करें हमारा व्हाट यानी कि जो है Telegram Saurabh I T I S A U R A B H करके आप सर्च करेंगे तो जो है वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे जो है लगभग साढ़े पंद्रह सौ लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइए। ये जो है हैदराबाद की तरफ से निकल के आई है वैकेंसी। इसमें जो है बात करें electronics mechanic, electrician, machinist, fitter, तो जो है नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें, नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में सात पोस्ट रहने वाली, इलेक्ट्रीशियन में छः, मशीनिस्ट में सात और फिटर में बात करें तो दस पोस्ट रहने वाली हैं। इसकी जो है आप आगे बात कर लें क्वालिफिकेशन और जो है एक्सपीरियंस में बात करें तो या तो आपके पास टेंथ प्लस ITI और उसके बाद जो है आपके पास अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास जो है या तो आपके पास जो है ITI यानी कि टेंथ प्लस जो है ITI, ITI के साथ जो है आपके पास वन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपने कहीं पे एक्सपीरियंस कर रखा है तो जो है वो होना चाहिए, या तो आपके पास ITI के साथ अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट में आपको पता है मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम बात करें 27 साल आपके पास एज होनी चाहिए। और बात करें में एज रिलैक्सेशन में बात करें तो एस सी एस टी को लगभग पाँच साल और उसके बाद जो है ओबीसी को तीन साल की छूट मिलेगी। ये जो है होने के बाद आपको इसमें सैलरी बता दें, सैलरी कितनी रहने वाली है। सैलरी की बात करें तो इसको हम जंप कर लेते हैं, उसके पहले आपको बता देते हैं ये फॉर्म कब से कब तक फिल किया जाएगा।
फॉर्म की बात करें तो 23 मार्च से इसका फॉर्म फिल करना स्टार्ट होगा और उसके बाद इसकी लास्ट डेट जो है तेरह चार दो हज़ार चौबीस रहने वाली, यानी कि जो है तेरह अप्रैल तक इसकी लास्ट डेट रहने वाली है फॉर्म फिल करने की। सैलरी की बात करें तो इसमें जो है सैलरी टेक्नीशियन पोस्ट है तो इसमें बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये आपकी रहने वाली है सैलरी। इसमें इन हैंड अच्छा खासा आपको मिल जाता है, ये जो है बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये आपको मिल जाएगा। ये आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि जब इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपके साथ अपडेट कर देंगे। फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो जाएगा तो जो है आपको बता देंगे कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।